हेलो दोस्तों, this is Damini. स्वागत है आपका एक बार फिर से Testpaperlive Paramedical Classes के यूट्यूब चैनल पे। आ गए हैं आपके सामने कुछ और इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस को लेके। सभी को राधे राधे, गुड इवनिंग। और जैसा कि आप लोगों को पता है, एग्जाम्स का जो है ना सेशन है ना, एग्जाम्स का सेशन चल रहा है, ट्रेंड चल रहा होता है हर एक चीज़ का। तो अभी ट्रेंड चल रहा है किसका? एग्जाम्स का ट्रेंड चल रहा है। अभी सभी जगह जो वैकेंसीज हैं, भर भर के वैकेंसीज आपकी आई हुई हैं। उड़ीसा की हम बात कर लें, स्पेशली UPSSSC की बात की जाए, AIIMS की बात की जाए, ठीक है, DSSSB की बात की जाए, एसएसबी की बात की जाए, आपका बीएसएफ अभी आपके सामने है, ESIC आपके सामने है, सफदरजंग आपके सामने है, लेडी हार्डिंग है, डॉक्टर राम मनोहर लोहिया, सारी जो वैकेंसीज हैं वो आपके सामने हैं, ठीक है। जो भी आप एलिजिबिलिटी रखते हैं आप फॉर्म अप्लाई कीजिए, और मेरे हिसाब से तो एलिजिबिलिटी आप लोगों की सब जगह होगी होगी, ऐसी बात नहीं है, ठीक है। तो उन सभी के प्रिपरेशंस के लिए तैयारी कैसे करनी है, बहुत सारे जो कॉल्स और मैसेजेस आ रहे हैं इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे, ठीक है, जिनके पास में पर्सनल नंबर है, पर्सनल नंबर पे भी, तो देखो वो सब जो है मेरे लिए पॉसिबल नहीं है। अगर आपको ज़्यादा ही नीड है कोई, तो आप हेल्पलाइन नंबर पे फ़ोन कर लिया करें, और जो भी आपकी क्वेरी है किसी भी चीज़ को लेके, वैसे जो वीडियोज़ हैं, वीडियोज़ बना दिए गए हैं, हर चीज़ के वीडियोज़ जो हैं आपके यूट्यूब चैनल पे डाल दिए गए हैं, तो कोई भी आपको क्वेरी है उनसे रिलेटेड तो आप उस पर देख सकते हैं। और बाकी जो नोटिफिकेशंस है तो टेलीग्राम चैनल पे नोटिफिकेशन भी डाला हुआ है, तो आप वहाँ पे भी सारी चीज़ों को रीड कर सकते हैं, सारी चीज़ों को समझ सकते हैं, ठीक है। तो मुझे भी कोई स्पेशल नॉलेज तो है नहीं, ऐसा नहीं है कि वो मेरे पापा जी का इंस्टीट्यूट है या मेरे दादाजी का इंस्टीट्यूट है, मुझे वहाँ पे कुछ ज़्यादा पता होगा। जो नोटिफिकेशन में लिखा हुआ है उस उतनी ही इन्फॉर्मेशन मुझे है, ठीक है, उससे ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मुझे भी नहीं है, ठीक है। तो अगर कोई ज़्यादा ही प्रॉब्लम आ रही है या कुछ ज़्यादा ही कोई चीज़ समझ नहीं आ रही है तो आप हेल्पलाइन नंबर पे फ़ोन कर लीजिए, जो भी आपकी हेल्प हो सकेगी वो आपकी हेल्प कर दी जाएगी, ठीक है। चलिए, तो फटाफट से जो भी स्टूडेंट्स मेरे साथ में यहाँ पे लाइव आ चुके हैं, जल्दी जल्दी एक बार क्लास को शेयर कर दीजिए। मेरे साथ में यहाँ पे एक्सरे ग्रुप भाई है, मोटिवेशनल है, रेडियोलॉजी टेक्नोलॉजिस्ट हैं, शशांक हैं, प्रियदर्शनी हैं, good evening, good evening all of you. अब बधाई हो आपको सुमेध, एग्ज़ाम है तो तैयारी कीजिए, अच्छे से प्रिपरेशन कीजिए उसकी। चलिए फटाफट से एक बार क्लास को शेयर करते रहिए, जल्दी जल्दी क्लास को लाइक कर दीजिए फटाफट से, जिन्होंने अभी अभी तक क्लास को लाइक नहीं किया है। और आपको स्टडी से रिलेटेड यदि कोई भी प्रॉब्लम आ रही है, आपको किसी पर्टिकुलर एग्जाम्स की प्रिपरेशन करनी है, और पर्टिकुलर क्या हम सारे ही एग्जाम्स की प्रिपरेशन करें, ठीक है। यहाँ पे कुछ ऐसा तो है नहीं कि सब्जेक्ट जो है वो चेंज हो गए हैं आपके, किसी में स्पेसिफिक रेडियोग्राफी पूछा है या किसी में स्पेसिफिक डार्क रूम में पूछा है, सारे जो सब्जेक्ट हैं वो आपसे पूछे जाएंगे, है ना। तो रेडियोलॉजी तो रेडियोलॉजी है, जैसे मैं हमेशा कहती हूँ, सारे सिलेबस कवर होगा आपका, सारी चीज़ें आपकी कवर होंगी।
बाकी जो नॉन टेक्निकल चीज़ें हैं, तो नॉन टेक्निकल सब्जेक्ट्स में हो सकता है कि कहीं पे मैथ्स पूछ लिया है या कहीं पर इंग्लिश पूछ लिया है, कहीं पे रीजनिंग आपसे पूछी है, कहीं पे जो है आपसे जीके पूछ लिया है, तो वो सारी चीज़ें अलग हो सकती हैं, तो उसके लिए जो है आप अलग से प्रिपरेशन कीजिए। बाकी यदि हम सब्जेक्ट की बात करें तो सब्जेक्ट सब्जेक्ट हैं, चाहे वो कोई सा भी पेपर हो, कोई सा भी एग्जाम हो, पूरा जो सिलेबस है, पूरे जो सब्जेक्ट्स हैं, कहीं से भी कोई सी जो चीज़ें हैं वो आपकी कवर हो सकती हैं, ठीक है। चलिए, जॉब वाले कैसे प्रिपरेशन करें भाई, टाइम निकालिए, टाइम दीजिए चीज़ों को, ठीक है। दोनों हाथों में लड्डू नहीं मिलते हैं कभी भी, एक ही हाथ में लड्डू मिलेगा। तो या तो आप तैयारी कर लीजिए, और अगर आपको दोनों हाथों में लड्डू चाहिए तो आप दोनों हाथों को मैनेज करना भी सीखिए, है ना, कि किस तरीके से आपको टाइम मैनेजमेंट करना है। जहाँ पे आपको लग रहा है कि मैं टाइम वेस्ट कर रहा हूँ तो उस टाइम को आप वेस्ट करना छोड़िए और अपनी चीज़ों को थोड़ा और स्ट्रॉन्ग बनाइए, ठीक है। जहाँ पे आप चीज़ों को दो घंटे दे रहे हैं तो वहाँ पे एक एक मिनट को बचाइए, दस दस सेकंड को बचाइए, बीस बीस सेकंड को बचाइए, ठीक है। जब आपके पास टाइम बचाएंगे तो इजीली जो सारी चीज़ें हैं वो आप कवर कर पाएंगे, ठीक है। सब जगह यही होता है, सब एग्जाम में यही होता है। सिलेबस तो आएगा ही नहीं भाई, रेडियोग्राफर आप दे रहे हो तो रेडियोग्राफर का सब्जेक्ट नहीं देगा क्या वो? वो तो वो देगा ही ना, ठीक है। तो पढ़ना तो है ही वो सारी चीज़ें। चलिए, तो आप लोग क्लास को शेयर करते रहिएगा और हम बढ़ते हैं हमारे क्वेश्चंस की तरफ, अपनी क्लास की तरफ। जैसा कि आप लोगों को पता है जम्मू कश्मीर का पेपर अपन सॉल्व कर रहे हैं, तो आज आपको ट्राई करना है कि आज अपन उस पेपर को कंप्लीट कर दें, ताकि फिर अपन नेक्स्ट जो पेपर है अपना स्टार्ट करेंगे। चलिए तो स्टार्ट करते हैं क्लास को। आज का फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, फटाफट से आंसर कीजिए, इसका क्या आंसर होगा। देखिए मेरे पास में कि डेफिशिएंसी ऑफ वैसोप्रेसिन कॉज, ठीक है, वैसोप्रेसिन की क्या हो गई है यहाँ पे, डेफिशिएंसी हो गई है, कमी हो गई है। वैसोप्रेसिन से आप क्या समझते हैं, वैसोप्रेसिन से हम समझते हैं यहाँ पे हमारा एडीएच, ठीक है। एडीएच मतलब आपका एंटी डायूरेटिक हार्मोन की क्या हो रही है यहाँ पे बात हो रही है। अब इसकी क्या हो गई है यहाँ पे आपकी बॉडी के अंदर कमी हो गई, इसकी बॉडी आपकी बॉडी के अंदर क्या हो गई, इस चीज की कमी हो गई। तो आपसे पूछा जा रहा है कि इसकी वजह से क्या हो सकता है, ठीक है। फर्स्ट है मेरे पास में कि मैं कहूँ कि गॉइटर हो जाएगा, ठीक है, गॉइटर मतलब गलकंड, ये वाली प्रॉब्लम हो जाएगी। आप बोलें कि यहाँ पे आपको जो डायबिटीज मेलाइटिस जो है जुबा है वो यहाँ पे हो सकता है, ठीक है। या फिर हम कहें कि आपको एडिमा की प्रॉब्लम यहाँ पे हो सकती है, या फिर हम कहें कि इस कंडीशन के अंदर हमें डायबिटीज जो इंसिपिडस है उसकी प्रॉब्लम यहाँ पे हो सकती है, ठीक है। फटाफट से आंसर कीजिए, आपका आंसर यहाँ पे क्या होगा। क्वेश्चन आपसे कह रहा है वैसोप्रेसिन की डेफिशिएंसी हो गई है, यानी कि एडीएच का जो हार्मोन है आपका एडीएच हार्मोन जो है आपका एंटी डायूरेटिक हार्मोन है वो क्या हो गया है, कम हो गया है, ठीक है।
अब यदि एंटी डायूरेटिक हार्मोन आपका क्या होता है, कम होता है, तो इस कंडीशन में आपको पता है कि एडीएच जो है वो काम कर रहा है किस पे, आपकी बॉडी के वाटर बैलेंस पे काम कर रहा है, आपकी फ्लूइड बैलेंस पे वो काम कर रहा है, ठीक है। अब ये यदि कम हो गया तो इस कंडीशन में क्या होगा कि आपके यूरिन का जो सिक्रेशन है, ठीक है, वॉल्यूम ऑफ यूरिन आप कह सकते हैं, ये क्या हो जाएगा इस कंडीशन में, इंक्रीज हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा इस कंडीशन में, इंक्रीज हो जाएगा। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब सीधा सीधा सा आप ये कह सकते हो कि बॉडी के अंदर वाटर का जो रीएब्जॉर्प्शन है, ठीक है, बॉडी के अंदर वाटर का जो रीएब्जॉर्प्शन है वो क्या हो गया है, यहाँ पे डिक्रीज हो गया है। क्या हो गया है, डिक्रीज हो गया है। तभी तो यूरिन आउटपुट ज्यादा है, तभी तो वॉल्यूम जो है वो क्या हो गया, ज्यादा हो गया। और इस कंडीशन को हम क्या कहते हैं, इस कंडीशन को हम कहते हैं इंसिपिडस। इस कंडीशन को हम क्या कहते हैं, इंसिपिडस, ठीक है। एडीएच की सिक्रेशन की यदि आपसे बात कर ले तो आप लोगों को पता ही है हाइपोथैलेमस जो है वो इसको क्या करता है, सिक्रेट करता है, ठीक है। तो ये आप ध्यान में रखेंगे, काफी अच्छा क्वेश्चन है, काफी लेवल का क्वेश्चन है। डायबिटीज इंसिपिडस की यदि मैं बात करूं, ठीक है, आपका पिट्यूटरी ग्लैंड जो कंट्रोल कर रहा है, हाइपोथैलेमस आपका कंट्रोल कर रहा है, तो इसके अंदर क्या होगा, इनसफिशिएंट एडीएच, ठीक है, एडीएच की क्या हो गई, कमी हो गई, एडीएच की कमी हो गई तो इसका मतलब क्या हो गया कि आपका जो वॉल्यूम है, यूरिन का जो वॉल्यूम है वो क्या हो गया, बढ़ गया। इसका मतलब कि हमारी बॉडी के अंदर जो वाटर का रीअब्जॉर्प्शन हो रहा था वो क्या हो गया, यहाँ पे डिक्रीज हो गया है। और इसी कंडीशन को हम क्या कह रहे हैं, इसी कंडीशन को हम कह रहे हैं यहाँ पे आपका डायबिटीज इंसिपिडस, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखिएगा भाई, हेल्पलाइन नंबर पे शेयर कर देना। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरे पास में कि node of Ranvier is found in, ठीक है, रेनवियर नोड की यहाँ पे बात हो रही है और पूछा जा रहा है कि ये आपको कहाँ मिलते हैं। देखिएगा, समझिएगा, बताइएगा। फर्स्ट है मेरे पास में कि जो मसल्स बंडल है उसके अंदर आपको मिलेगा, डेंड्राइट्स में मिलेगा, या फिर हम कहें कि जो हमारे राइट ऑरिकल्स हैं वहां पे मिलेगा, या फिर हम कहें कि नोड ऑफ रेनवियर की यदि हम बात करें तो ये कहाँ मिलते हैं, एक्सॉन के अंदर मिलेंगे। कहाँ मिलेंगे, एक्सॉन के अंदर जो है आपको नोड ऑफ रेनवियर मिलने वाले हैं। फटाफट से आंसर दो, कहाँ मिलते हैं ये बताइए। नोड ऑफ रेनवियर की बात हो रही है, एक्सॉन में मिलते हैं ना, बिल्कुल। नेक्स्ट कंडीशन है मेरे पास में, नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरे पास में, देखना कि connection between axon and dendrites, ठीक है, आपसे पूछा है कि एक्सॉन और डेंड्राइट्स, ठीक है, तो इन दोनों के बीच में जो कनेक्शन है इसको आप क्या कहते हैं? फर्स्ट ही हमारे पास में कि हम इसे क्या कहते हैं, स्नैप्सिस कहते हैं, स्नैप्स आप इसे कहते हैं, या फिर हम कहें कि इसे आप डेस्मोसोम कहते हैं, या फिर आप कहें कि इसे आप क्या कहते हैं, एक टाइट जंक्शन के रूप में आप इसे जान रहे हैं। ठीक है, फटाफट से आंसर दे दीजिए, क्या आंसर आप इसे कहने वाले हैं, connection between axon and dendrites. ठीक है, स्नैप्स का मतलब तो आपको पता ही है, सब लोग जानते होंगे स्नैप्स क्या होते हैं। ठीक है, सिनेप्स का काम क्या होता है, यानी कि सिनेप्स का मतलब है कि जो आपकी इंफॉर्मेशन है, है ना, इंफॉर्मेशन को एक न्यूरॉन से one neuron to other neuron पे, जब दूसरे न्यूरॉन पे जब हम इसको ट्रांसफर करते हैं तो किसकी हेल्प से करते हैं, सिनेप्स की हेल्प से करते हैं। किसकी हेल्प से? सिनेप्स की हेल्प से करते हैं, बिल्कुल। यानी कि ये एक पॉइंट है, ये देखो, ठीक है, एक न्यूरॉन ये हो गई, एक सेल ये हो गई और एक सेल ये हो गई। और इसके बारे में आपको पता है यानी कि आपके एक्सॉन और जो डेंड्राइट्स हैं इनके बीच में जो ये कनेक्शन पॉइंट होता है इसी को हम क्या कहते हैं, सिनेप्स। और इसी से जो है इंफॉर्मेशन क्या होती है हमारी आगे सेंड होती है। और ज़्यादा अच्छे से ये देखो, इसमें देख लो काफी बेटर तरीके से, ठीक है, एक सेल ये, एक सेल वो, ठीक है। तो ये वाला जो हमारे जो लास्ट पॉइंट होते हैं इसको तो हम क्या कहते हैं, एक्सॉन कहते हैं। और जो हमारे ऐसे फाइबर जैसे निकले रहते हैं उनको हम क्या कह रहे हैं, डेंड्राइट्स कह रहे हैं। तो एक्सॉन और डेंड्राइट्स ये जब ये यहाँ पे ये मिल रहे हैं ना, ये गोला गोला आपको दिख रहा होगा यहाँ पे, तो ये जो पॉइंट है ये पॉइंट क्या कहलाता है आपका, सिनेप्स कहलाता है। यहाँ पे जो है हमारे रिसेप्टर्स होते हैं और ये रिसेप्टर्स क्या कहते हैं, एज ए ट्रिगर के जैसे ये काम कर रहे हैं, ठीक है। इन्फॉर्मेशन को वन टू अदर न्यूरॉन, फिर दूसरी से तीसरी, तीसरी से चौथी, इस तरीके से जो इन्फॉर्मेशन है वो हमारी आगे चलती रहती है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपका क्या होगा, देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरे पास कि which type of transformer has only one winding and can be used as both as step up and step down transformer. ठीक है, आपसे पूछा जा रहा है कि इनमें से कौन सा एक ट्रांसफॉर्मर ऐसा है जिसमें आप सिर्फ सिंगल वाइंडिंग यूज करते हो। बाकी सब में आपको पता है जब हमने ट्रांसफॉर्मर पढ़ा था तो ट्रांसफॉर्मर में हमने क्या देखा, ट्रांसफॉर्मर में हमने ये देखा कि एक तो है हमारी प्राइमरी वाइंडिंग और एक है हमारी कौन सी, सेकेंडरी वाइंडिंग, ठीक है। तो स्टेप अप में भी हम दो वाइंडिंग कर रहे थे, आइसोलेशन जो ट्रांसफार्मर था उसमें भी हम ऐसा कर रहे थे, और स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर था उसमें भी हम क्या कर रहे थे, इसी तरीके की जो चीजें हैं वो हम यहाँ पे कर रहे थे, ठीक है।
अब आप मुझे ये बताओ, आपसे यही पूछ रहा है कि एक ऐसा ट्रांसफार्मर जिसमें डबल वाइंडिंग यूज ना करके सिंगल वाइंडिंग का क्या किया गया है, यूज किया गया है, ठीक है। और उसी को आप एज ए स्टेप अप भी यूज कर रहे हो और एज ए स्टेप डाउन भी आप क्या करते हो, उसको यूज करते हो, तो आप उसे क्या कहते हैं? फर्स्ट है मेरे पास ऑटो ट्रांसफार्मर कहेंगे, हाई टेंशन ट्रांसफार्मर कह सकते हैं, रेक्टिफायर ट्रांसफार्मर, या फिर हम कहें कि जो सेल्फ रेक्टिफिकेशन जो ट्रांसफार्मर्स होते हैं आप उसको उसका नाम देने वाले हैं, ठीक है। बिल्कुल बहुत बढ़िया कहा आपने, जो ऑटो ट्रांसफार्मर है, ऑटो ट्रांसफार्मर ही आपके क्या कहलाते हैं, सिंगल वाइंडिंग इनके अंदर यूज करती है, अप और डाउन दोनों जगह से आप क्या कर सकते हैं, इनका यूज करते हैं। चलिए आगे बढ़िए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। बहुत बढ़िया, अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है मेरे पास कि in a step down transformer, ठीक है, स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर की बात की जा रही है और बोला जा रहा है कि the number of turns in the secondary coil is, space को आपको फिल करना है, the number of turn in the primary coil, ठीक है। बताइए क्वेश्चन है आपका ये, आपसे पूछा है यहाँ पे कि ये एक स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर है, कैसा है, स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर है। तो बताइए स्टेप स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर में सेकेंडरी कॉइल में जो आपके नंबर ऑफ टर्न है वो ज्यादा होंगे प्राइमरी कॉइल से या फिर वो कम होंगे। फर्स्ट है मेरे पास कि ग्रेटर देन कि ज्यादा होते हैं प्राइमरी कॉइल से, आप बोले कि नहीं मैम लेस होते हैं, इक्वल हम कह सकते हैं। अब इक्वल तो आप बोलोगे ही नहीं क्योंकि इसने पहले ही लग दिया स्टेप डाउन, या तो कम या ज्यादा। आइसोलेट यदि होता तो उसमें हम इक्वल कह रहे होते हैं यहाँ पे, या फिर हम कहें कि अनरिलेटेड इन दोनों का, इन सब चीजों से कोई भी जो रिलेशन है, कोई भी जो संबंध है वो यहाँ पे नहीं होता, ठीक है। बताइए स्टेप डाउन की बात की जा रही है, बिल्कुल बहुत सही कहा आपने। यहाँ पे स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर की यदि हम बात करें तो आपकी जो सेकेंडरी कॉइल है, सेकेंडरी कॉइल के अंदर जो नंबर ऑफ टर्न होंगे वो कैसे होंगे, ज्यादा होंगे। कैसे होंगे, ज्यादा होंगे। और प्राइमरी के अंदर जो नंबर ऑफ टर्न है वो क्या होंगे हमारे, सॉरी वहां पे कम होंगे, और हमारी जो प्राइमरी कॉइल है इसके अंदर कैसे होंगे, वो ज्यादा होंगे, ठीक है, स्टेप डाउन। और यदि स्टेप अप की हम बात करें तो स्टेप अप में इधर कम हो जाएंगे और इधर क्या हो जाएंगे, ज्यादा हो जाएंगे, ठीक है। चलिए चलें आगे, चलो जी बढ़ो अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या है। अगला क्वेश्चन है हमारे पास कि how are x-ray x-ray is produced in x-ray tube, कि एक्सरे ट्यूब के अंदर जो एक्सरेज हैं वो कैसे प्रोड्यूस हो रहे हैं, उनका प्रोडक्शन कैसे हो रहा है। फर्स्ट है मेरे पास आप बोलो कि by passing electrons through a vacuum, कि इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो वैक्यूम में पास हो रहे हैं, जिससे क्या हो रहा है, एक्सरेज का प्रोडक्शन हो रहा है, ठीक है।
दूसरा है मेरे पास में कि बाय केमिकल रिएक्शन, क्योंकि यहाँ पे कोई केमिकल रिएक्शन चल रही है इस वजह से हो रहा है। आप बोले कि यहाँ पे आप साउंड वेव्स का यूज करते हैं, या फिर हम कहेंगे हम यहाँ पे जो हमारे मैग्नेटिक फील्ड्स हैं, मैग्नेटिक फील्ड का क्या कर रहे हैं, यूज कर रहे हैं। ठीक है, बताइए फटाफट से आंसर दे दीजिए, क्या आंसर आप यहाँ पे करने वाले हैं। आप सभी को पता है, बहुत ही बेसिक सी चीज है, जब भी हम एक्सरे प्रोडक्शन की बात कर रहे हैं तो आप सभी जानते हैं कि आपका जो ये ट्यूब है, इस ट्यूब के अंदर क्या प्रेजेंट है, वैक्यूम प्रेजेंट है। आपका ये कैथोड हो गया, ये आपका एनोड हो गया। कैथोड में आपने करंट सप्लाई की, वोल्टेज सप्लाई की, ये हीट हुआ और हीट होके इससे इलेक्ट्रॉन्स का जो एमिशन है वो क्या हो जाएगा, स्टार्ट हो जाएगा। इलेक्ट्रॉन्स निकलना स्टार्ट होंगे, इलेक्ट्रॉन्स जाके टकराएंगे आपके टारगेट पे और टारगेट से क्या होगा, आपके एक्सरेज का प्रोडक्शन होगा। एक्सरेज का क्या होगा, प्रोडक्शन होगा। बिल्कुल, तो यहाँ पे ए आंसर जो भी मुझे कह रहे हैं, यानी कि by passing electron through a vacuum से क्या होता है, एक्सरेज का प्रोडक्शन होगा। बिल्कुल, बहुत बढ़िया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं फटाफट से। अगला क्वेश्चन देखो क्या है। नेक्स्ट है मेरे पास में बहुत ही इजी जैसा, which interaction with matter is responsible for the majority of X-ray attenuation in soft tissue. आपसे पूछा जा रहा है कि इनमें से कौन सा इंटरेक्शन है आपके मैटर के साथ में जिसके अंदर क्या होगा कि majority of x-ray attenuation in soft tissues, कि एक्सरेज का जो एटेन्यूएशन होगा वो कहाँ पे होगा, सॉफ्ट टिश्यूज में होगा। मेजोरिटी यानी कि ज्यादा यदि मात्रा में यदि हम बात करें तो आपके सॉफ्ट टिश्यूज में क्या हो जाएगा, उनका एटेन्यूएशन हो जाएगा। अब एटेन्यूएशन की बात हो गई तो मतलब ये स्कैटरिंग और साथ ही साथ में आपका एब्जॉर्प्शन। ठीक है, तो बताइए हम कहें कि पेयर प्रोडक्शन में ऐसा होगा, ल्यूमिनेसेंस इफेक्ट आप कह सकते हैं, आयोनाइजिंग इफेक्ट आप कह सकते हैं, या फिर हम कहें कि जब हम फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट पढ़ते हैं तो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट में हमने यही पढ़ा था कि पेशेंट की डोज के लिए रिस्पॉन्सिबल जो इफेक्ट है वो कौन सा है, हमारा फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट है। ठीक है, कॉन्ट्रास्ट के लिए रिस्पॉन्सिबल जो है, इमेज फॉर्मेशन के लिए जो रिस्पॉन्सिबल है वो कौन सा है, आपका फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट रिस्पॉन्सिबल है। ठीक है, तो बिल्कुल सॉफ्ट टिश्यूज के अंदर आपका जो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट है या फिर हम ये कहें ये जो इंटरेक्शन है ये क्या हो रहा है आपका डन होता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए मेरे पास में क्या है कि what is the unit of measurement of x-ray exposure. ठीक है, एक्सरे एक्सपोजर, एक्सरे एक्सपोजर से मतलब है चाहे आप एक्सरे को ध्यान मत रखो, एक्सपोजर को ध्यान रख लो। पहली यूनिट है आपकी, सबसे पहले हम इसी को पढ़ते हैं। तो इसका मेजरमेंट यूनिट आपसे पूछा है। फर्स्ट है हमारे पास एक्सपोजर की जो यूनिट है वो रोंजन है, रेम है, रेड है, या फिर हम कहें सीवर्ट है। बताइए फटाफट। शुभस्मिता ए कह रहे हैं, प्रियदर्शनी भी ए की तरफ है, सैनी राहुल ए, कमलेश, सुज्ञानी, शुभस्मिता, दिव्या, सुलेखा, मधु, रेडियोलॉजी। चलो बढ़िया, मतलब ऑलमोस्ट जो आंसर है वो एक ही तरह में, बिल्कुल रोंजन एक्सपोजर की यूनिट है रोंजन साहब। चलो आगे बढ़ो। नेक्स्ट है मेरे पास कि which type of X-ray tube has a rotating anode to dissipate heat more efficiently. ठीक है, आपसे पूछा है कि इनमें से कौन सी एक एक्सरे ट्यूब है जिसके अंदर हीट को डिसिपेट किया जाता है बहुत ही बेटर तरीके से, बहुत ही एफिशिएंट तरीके से। फर्स्ट है मेरे पास कि हमारा जो स्टेशनरी एनोड ट्यूब या स्टेशनरी ट्यूब जब आप यूज कर रहे थे तो उसके अंदर जो हीट है वो ऑलमोस्ट सारी क्या हो रही थी, डिसिपेट हो रही थी। ठीक है, उसके बाद में हम कहें कि जो हमारी रेक्टिफायर है, रेक्टिफायर ट्यूब के अंदर ऐसा होता है। आप बोलेंगे नहीं मैम, हमारा जो सेल्फ रेक्टिफायर ट्यूब है, ठीक है, जो सेल्फ रेक्टिफिकेशन कर रही है उस ट्यूब के अंदर ऐसा हो रहा था। या फिर आप बोलें कि आपका जो रोटेटरी एनोड ट्यूब है, ठीक है, रोटेटरी एनोड ट्यूब से क्या बात हो गई, यानी कि आप मॉडर्न एक्सरे ट्यूब कह सकते हैं इसे, ठीक है, मॉडर्न एक्सरे ट्यूब कह सकते हैं, रोटेटिंग एक्सरे ट्यूब आप इसे कह सकते हैं। यही हमारी मॉडर्न एक्सरे ट्यूब है, इसी का हम यहाँ पे यूज कर रहे हैं डिपार्टमेंट में अभी एट प्रेजेंट। तो बिल्कुल जब हमारे पास में स्टेशनरी ट्यूब थी तो स्टेशनरी और यदि हम रोटेशन की बात करें, रोटेटरी की बात करें, तो दोनों में कुछ आ, खास जो डिफरेंस है, खास डिफरेंस दोनों के अंदर ऐसा कुछ नहीं है कि कुछ अलग से चीजें हैं। लेकिन यहाँ पे जो एक मेन डिफरेंस है, वो मेन डिफरेंस क्या है हमारे पास में, मेन डिफरेंस है हमारे पास में आपके रोटेशन का, ठीक है, कि स्टेशनरी के अंदर जो चीजें हैं वो कैसी थी आपकी, फिक्स थी। आवाज निक्की को ही नहीं आ रही है या किसी और को भी नहीं आ रही है? आवाज वाला इशू निक्की के साथ ही हो रहा है या सबके साथ ही हो रहा है भाई? आ रही है ना सबको? चलो फिर ठीक है, ठीक है, ठीक है। अरे नहीं, थोड़ा सा वॉइस बढ़ा दो। चलिए, तो आप एक बार अपना फोन चेक कर लो भाई, हो सकता है कोई प्रॉब्लम हो रही हो। तो हम यहाँ पे बात कर रहे थे आपकी रोटेटरी और स्टेशनरी के बारे में। तो इसके बीच में एक मेन डिफरेंस हमारा यही है कि आपका जो स्टेशनरी है वहाँ पे जो टारगेट था वो कैसा था, फिक्स था, ठीक है, उसके अंदर किसी भी तरीके का कोई रोटेशन नहीं हो रहा था और रोटेशन नहीं होने की वजह से हीट भी डिसिपेट नहीं हो पा रही थी और वो जो टारगेट था वो जल्दी मेल्ट हो रहा था, ठीक है।
तो उसी से ऊपर उतरने के लिए हमने क्या करा, यहाँ पे हमारा जो रोटेट टारगेट था उसको हमने रोटेट करना स्टार्ट कर दिया, यानी कि एक रोटेशन जो टारगेट है या रोटेटरी जो हमारा टारगेट है वो हमने बनाया। इसके अंदर क्या हुआ, इसके अंदर ये हो रहा था कि हमारे जो फोटोन्स थे वो एक जगह पे नहीं पड़ रहे थे, कोई फोटोन्स यहाँ पड़ रहा था, कोई यहाँ पड़ रहा था, कोई यहाँ पड़ रहा था, जिसकी वजह से वो ज़्यादा टाइम तक भी चल रहा है और साथ ही साथ में उसकी लाइफ इंक्रीज हो गई और हीट भी जो है वो जल्दी जल्दी क्या हो रही है यहाँ पे डिसिपिएट हो रही है। ठीक है, बिल्कुल चलें आगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देखो क्या है मेरे पास में कि which x-ray parameter control the quantity of x-ray produce. ठीक है, आपसे पूछा है क्वांटिटी की बात की जा रही है, अमाउंट की यहाँ पे बात हो रही है, संख्या की बात की जा रही है, तो बताइए जो फोकल स्पॉट साइज है वो क्वांटिटी को देखेगा। उसके बाद में मैं कहूँ कि मिली एम्पियर जो है, करंट जो है, करंट से आप यहाँ पे देखोगे, या फिर हम कहेंगे एफएफडी आपका फोकस टू फिल्म डिस्टेंस जो है उससे आप मेजर करोगे, या फिर हम कहेंगे केवीपी जो है वो क्या करेगा, इसको डिसाइड करने वाला है। बिल्कुल केवीपी की यदि हम बात करें तो हो गया आपका क्वालिटी, एनर्जी, पेनिट्रेशन पावर। ठीक है, करंट की यदि हम बात कर लें तो हो गई क्या हमारी यहाँ पे क्वांटिटी, यानी कि हमारी मात्रा। चलिए आगे बढ़िए, चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखो मेरे पास में क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे बहुत ही प्यारा सा कि which device is used in fluoroscopy to intensifying the x-ray image and allow for real time imaging. ठीक है, फ्लोरोस्कोपी में आपसे पूछा जा रहा है कि फ्लोरोस्कोपी में कौन सा एक ऐसा डिवाइस है जिसके ऊपर आप क्या करते हैं, जो आपकी रियल टाइम इमेजिंग जो चल रही है उसको आप देख रहे होते हैं, या फिर हम कहें कि जो हमारा इमेज बन रहा है वो उसी डिवाइस के ऊपर बन रहा है। फर्स्ट है मेरे पास में कि मैं कहूँ कि आपका जो रेडियोग्राफिक ग्रिड है, ठीक है, ग्रिड के ऊपर इमेज बनता है, जो इमेज रिसेप्टर्स है रिसेप्टर्स के ऊपर इमेज बनेगी, या फिर हम कहें कि जो हमारा फ्लोरोस्कोपिक मॉनिटर है फ्लोरोस्कोपिक मॉनिटर के ऊपर इमेज बनेगी, या फिर हम कहें कि जो इमेज इंटेंसिफायर है उसके ऊपर इमेज यहाँ पे बनने वाली है। क्वेश्चन को ध्यान से देखो, ध्यान से समझो कि क्वेश्चन आपसे क्या कहना चाह रहा है। Which time is used, which device is used in fluoroscopy to intensifying the X-ray। ठीक है, कि एक्सरे को जो है एक्सरे इंटेंसिफाई कौन कर रहा है, मॉनिटर इंटेंसिफाई कर रहा है क्या? भाई आपकी कहीं पे भी हम बात करें, ठीक है, जैसे कि हम कैसेट लेके जाते हैं तो क्या मॉनिटर पे सीधा ही इमेज बन गई क्या? इमेज आप पहले किस पे बना के लाते हो, मॉनिटर लेके जाते हो क्या आप एक्सरेज को इंटेंसिफाइंग करने के लिए? हम्म, मॉनिटर लेके जाते हो? हम तो नहीं लेके जाते, तो कैसेट ही लेके जाते हैं।
अच्छा, इमेज इंटेंसीफायर लेके जा रहे हो हैं कि इसके ऊपर इमेज बनाएंगे हम, मशीन के अंदर वो लगा हुआ है, उसको आपने खोला फिर आप उसको एक्सपोज करके लेके आ गए। Intensify the X-rays image, IITV तो एज ए एक्सरे ट्यूब काम कर रहा है, आप उसको ये समझ लो कि उसका जो प्रोसेसिंग है वो थोड़ा सा अलग है। फिर रिसेप्टर क्या काम करेगा, उसकी क्या जरूरत है, फेंक दो उसको, हैं, कचरे में डाल दो उसको। क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है कि एक्सरे छवि को तीव्र करने और वास्तविक समय इमेजिंग की अनुमति देने के लिए फ्लोरोस्कोपी में किस उपकरण का उपयोग किया जाता है। ठीक है, तो जब हम कैसेट लेके जा रहे हैं तो कैसेट पे ही तो हो रहा होता है ना हमारा साम काम, जो इमेज फॉर्मेशन का जो आपका काम हो रहा है वो कहाँ हो रहा है, कैसेट पे ही हो रहा है। यहाँ पे आपका जो इमेज रिसेप्टर आप यूज कर रहे हो, आपका जो आईआर आप यूज कर रहे हो, यहीं पे तो इमेज फॉर्मेशन हो रहा है, यहीं पे तो सारी जो चीजें हैं वो आपने लगा रखी हैं। ठीक है, चलो next question, the majority of heat in a modern rotating tube anode tube is dissipate through the. ठीक है, आपसे पूछा जा रहा है कि हमने ये तो देख लिया कि हमारी जो रोटेटिंग एक्सरे ट्यूब है उसके अंदर क्या हो रहा है कि हम हीट को जल्दी डिसिपेट कर पा रहे हैं। ठीक है, अब वो जो हीट है वो बाहर जब जा रही है तो इनमें से कौन सा एक मेन रीजन है या एक मेन चीज है जो क्या करती है आपका आ, जो हीट है उसको बाहर इन्वायरमेंट के अंदर क्या कर रही है, डिसिपेट कर रही है। ठीक है, फर्स्ट है मेरे पास में मैं कहूँ कि conduction of heat through the stem of the anode, कि आपका जो स्टेम है, स्टेम क्या कर रहा है, हीट को डिसिपेट कर रहा है। ठीक है, मेजोरिटी की बात करी, मेजोरिटी की, कि सबसे ज्यादा अमाउंट में। ठीक है, उसके बाद में कि transfer of space charge to the anode disc, उसके बाद में है कि passage of radiant heat to the tube envelope, कि हमने जो हीट जनरेट हुई उस हीट जनरेट को हमने क्या कर दिया, एनवेलप को क्या कर दिया, ट्रांसफर कर दिया। या फिर हम कहें कि absorption of electron by the sink, कि आपके इलेक्ट्रॉन्स का जो एब्जॉर्प्शन है वो सिंक वहां पे कर रहा है और इस वजह से क्या हो गया, हीट जो है वो आपकी डिसिपेट यहाँ पे हो गई है। ठीक है, बिल्कुल मैं कह रही हूँ बार बार क्वेश्चन आपसे यहाँ पे मेजोरिटी की बात कर रहा है, ज्यादा अमाउंट के अंदर बात कर रहा है। ठीक है, चलो ठीक है, आप कह रहे हो स्टेम की तरफ आप चल रहे हो कि conduction of heat through the stem of the anode, कि जो आपने यहाँ पे स्टेम लगाया है, स्टेम जो है रोटेट हो रहा है और साथ ही साथ में आपने मोलिब्डेनम यहाँ पे यूज किया तो वो हीट को क्या कर रहा है, डिसिपेट कर रहा है। ठीक है, ज्यादा टाइम तक हीट को वहां पे रुकने नहीं दे रहा। अब वो हीट आगे भी तो जाएगी ना वहां पे, अरे हीट आगे भी तो आप पहुंचाओगे या नहीं पहुंचाओगे, या फिर उसको वहीं पे इकट्ठी करके रख लोगे। जब आपका प्रोडक्शन हो रहा है तो वहां पे भी आपकी एनर्जी जो है वो ऑलमोस्ट 99% जो है एनर्जी आपकी वहां पे कन्वर्ट हो रही है। इसके अलावा स्टेम रोटेशन हो रहा है, रोटेशन हो रहा है तो जाहिर सी बात है हीट वहां पे जनरेट होगी होगी, बेरिंग्स आपने वहां पे लगा रखे हैं, ठीक है। तो बताइए क्या आंसर आप यहाँ पे करने वाले हो। ध्यान में रखना, पहली बात तो ये, जब भी आपसे एक्सरे ट्यूब की बात करें और एक्सरे ट्यूब में जब आपसे हीट ट्रांसमिशन के मेथड पूछे तो तीनों जो मेथड है वो हम यहाँ पे यूज करते हैं। रेडिएशन जो मेथड है वो भी आपका यूज होता है, कंडक्शन जो मेथड है वो भी हमारा यूज होता है, और साथ ही साथ हमारा जो कन्वेक्शन मेथड है वो भी हमारा यहाँ पे क्या होता है, यूज होता है। तीनों मेथड्स का हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे यूज कर रहे हैं, ठीक है। एब्जॉर्प्शन और स्पेस चार्ज की हम बात करें, इनसे हमारा कोई लेना देना यहाँ पे नहीं है, लेकिन हम यहाँ पे आप ये कहो कि स्टेम, बिल्कुल स्टेम जो है वो हीट हीट को डिसिपेट कर रहा है, लेकिन मेजोरिटी की यहाँ पे बात हो रही है तो मेजोरिटी में हम क्या कहेंगे यहाँ पे कि passage of radiant heat to the tube envelope, कि जो भी हीट वहां पे जनरेट हुई, जो भी हीट वहां पे मिली, हमने कहाँ भेज दी, हमारे एनवलप के पास भेज दी, और एनवलप से वो जो हीट है वो जाएगी आगे कहाँ पे, आपके ऑयल के अंदर। आपने हाउसिंग की है ना, और हाउसिंग जब आपने की तो वहां पे क्या भरा था आपने, थिक मिनरल ऑयल भरे हैं, ठीक है। तो आपकी ग्लास एनवलप से वो आएगी ऑयल में, और ऑयल से फिर कंडक्शन के थ्रू वो आ जाएगी हीट कहाँ पे, आपके एनवायरनमेंट के अंदर, ठीक है। तो ग्लास एनवलप, ग्लास एनवलप से ऑयल, ऑयल से आपका जो हाउसिंग, और हाउसिंग से आपका एनवायरनमेंट के अंदर, ठीक है। तो तीनों जो मेथड है उनको हम क्या करते हैं यहाँ पे यूज करते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए, नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है हमारे पास कि the type of meter that is used to measure the current between the electrode of an X-ray tube is the. आपसे पूछा जा रहा है कि टाइप ऑफ मीटर, एक मीटर है उसका आप यूज कर रहे हैं किस लिए, करंट को मेजर करने के लिए। कौन सा करंट, आपका ट्यूब करंट जो आपकी एक्सरे ट्यूब में आप यूज कर रहे हैं, ठीक है। फर्स्ट है मेरे पास में कि between the electrode of an X-ray tube, यानी कि इलेक्ट्रोड का मतलब ये आपका कैथोड और ये आपका एनोड, ठीक है। तो इनके बीच में आपके पॉजिटिव और आपके नेगेटिव इलेक्ट्रोड्स के बीच में जो आप करंट को मेजर कर रहे हो उसके लिए आप कौन सा मीटर यूज करते हो, या क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि कौन सा, हम ये कह सकते हैं कि कौन सा जो आपका, जैसे कि आपने कंसोल के ऊपर देखे होंगे ना तीन मीटर लगे हुए रहते हैं, ठीक है, तो उनमें से पूछा जा रहा है कि कौन सा आप यूज करोगे। फर्स्ट है मेरे पास में कि मैं कहूँ कि प्री रीडिंग किलो वोल्ट मीटर, ठीक है, या फिर हम कहें कि यहाँ पे मल्टीफेज ओम मीटर होगा आपके पास में, या फिर हम कहें कि मिलीमीटर मिलीमीटर सेकंड मीटर होगा आपके पास में, या फिर हम कहें कि यहाँ पे आपके पास में बताइए क्या आंसर जो है आप यहाँ पे कहोगे, फटाफट से आंसर दो, क्या आंसर होने वाला है। करंट की बात हो रही है, ठीक है, वही हमारे किसकी बात हो गई, क्वांटिटी की बात हो गई ना, अमाउंट की बात हो गई, मात्रा की बात हो गई, तो उसके लिए हम क्या यूज कर रहे हैं, हमारा एमएएस जो मीटर यूज हो रहा है, मिली एम्पियर जो सेकंड मीटर, सेकंड तो मतलब हम समय की बात करो, बाकी जो करंट की यदि हम बात करें तो उसके लिए क्या यूज कर रहे हो, आपका एमएएस आप यूज कर रहे हो, बिल्कुल। चलो आगे नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है हमारे पास के transformer rating are given in, ठीक है, ट्रांसफार्मर रेटिंग की बात की जा रही है और आपसे पूछा है उसकी यूनिट के बारे में, मेजरमेंट के बारे में, बताइए क्या होगा। फर्स्ट है मेरे पास में, मैं कह दूं कि आपका केवीए कह सकते हैं, एचपी हॉर्स पावर कह सकते हैं, केवीएआर कह सकते हैं, या किलोवाट के अंदर जो है वो आप क्या देख रहे हैं, आपकी रेटिंग को देख रहे होते हैं, ठीक है। ट्रांसफार्मर रेटिंग की बात हो रही है, बताइए फटाफट से किसके अंदर आप मेजरमेंट करते हैं ट्रांसफार्मर रेटिंग का, kilo voltage, ampere, horse power, ठीक है, या फिर हम कह दें आपका किलोवाट, बताइए। चलिए राधा कृष्णा आंसर कर रहे हैं यहाँ पे, ए कह रहे हैं, शुभस्मिता ए कह रहे हैं, रामेंद्र जी किलोवाट की तरफ हैं, प्रियदर्शनी भी किलोवाट की तरफ हैं, एक्सरे ग्रुप भाई बहुत बढ़िया भाई, डी, मतलब लड़ाई जो है मेन ए और डी के अंदर है, है ना, बी और सी में कोई लड़ाई नहीं है, तो इनको चलो क्रॉस कर देते हैं। दो बचे हमारे पास में, बताओ। किलोवाट, किलोवाट, ओके, ड्रीम्स, नाम कहाँ से सोचते हो तुम लोग, हैं इतने क्रिएटिव कैसे हो? चलो देखो, ट्रांसफार्मर रेटिंग की हम बात कर रहे हैं, ठीक है, तो ट्रांसफार्मर रेटिंग को हम लेते हैं किसके अंदर, आपके किलो वोल्टेज एम्पियर में। किसमें लेते हैं, किलो वोल्टेज एम्पियर, यानी कि आपके केवीए के अंदर हम क्या करते हैं, उसका मेजरमेंट करते हैं, ठीक है। कुछ बुक्स के अंदर इसकी जो रेटिंग है उसका जो यूनिट है वो लिख रखा है किलोवाट, ठीक है। मैक्सिमम बुक के अंदर जो किलोवाट लिखा हुआ है, तो आप इसको देख लेना और इस गलती को सुधारना, ठीक है। इसके पीछे क्या एक स्पेसिफिक रीजन है। ट्रांसफार्मर रेटिंग की जब हम बात कर रहे हैं तो जब हम यहाँ पे लॉसेज की बात करते हैं, ठीक है, लॉस के ऊपर आपका रेटिंग जो है डिपेंड है, तो इसमें जैसे कि हम आयरन लॉस की बात कर रहे हैं या जब हम यहाँ पे आपके कॉपर लॉस की बात कर रहे होते हैं, ठीक है, तो ये डिपेंड करते हैं किसके ऊपर। आयरन लॉस की यदि हम बात कर रहे हैं तो वो डिपेंड कर रहा है किस पे, आपके वोल्टेज पे डिपेंड करता है। किस पे डिपेंड करता है? वोल्टेज यानी कि वी। और कॉपर लॉस की जब हम बात करते हैं तो वो डिपेंड करता है किसी पे? हमारे करंट के ऊपर, या फिर हम कहें कि करंट का मात्रा क्या आपका एम्पियर, तो ये डिपेंड कर रहा है आपके एम्पियर ही, चलो लिख देते हैं हम यहाँ पे, ऐसे करंट आप याद रखना, तो ये हो गया आपका वी है, ठीक है। तो आपको बताना है कि जो लॉसेज हैं वो डिपेंड कर रहे हैं हमारे किसके ऊपर, वोल्टेज और साथ ही साथ में हमारे एम्पियर के ऊपर डिपेंड करते हैं, ठीक है। तो आप ये ध्यान में रखेंगे और हम जो है इन सब चीज़ों को पावर के उसमें नहीं ले सकते हैं, पावर से ये चीज़ें रिलेट नहीं कर रही हैं, इसीलिए हम क्या मानते हैं यहाँ पे कि जो ट्रांसफार्मर रेटिंग है उसको हम किलो वोल्ट एम्पियर के अंदर मेजर करेंगे। ओके, एनसीईआरटी में क्या लिखा है भाई मुझे नहीं पता, एनसीईआरटी पढ़े हुए काफ़ी टाइम हो गया, काफ़ी टाइम तो क्या मैंने तो पढ़ी ही नहीं है एनसीईआरटी। <laughs> देखिए हमारे वहाँ पे बुक्स तो चलती नहीं थी और तो टीचर्स नोट्स लिखवाते थे तो उसी से पढ़ते थे हम, है ना। एक बायोलॉजी की बुक तो ज़रूर पढ़ी थी मैंने, बाकी और तो किसी की बुक नहीं पढ़ी। चलो चलें आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास कि what is the thickness of lamination used in a transformer. कि ट्रांसफार्मर के अंदर जो लेमिनेशन हम करते हैं हमारी कोर को लेमिनेट करने के लिए, ठीक है, अलग अलग तरीके की कोर बना रहे हैं ना, हम यहाँ पे लैमिनेट कोर बना रहे हैं, हमारा शेल टाइप है, क्रॉस टाइप है, एच टाइप है, ठीक है। तो एक जो हमारी लैमिनेट कोर जब हम बना रहे हैं, लेमिनेशन हम जब हम कर रहे हैं फॉर इंसुलेशन पर्पस, तो आपसे पूछा है कि उसका जो थिकनेस आप रखते हैं, जिस भी मटेरियल से आप कर रहे हैं इंसुलेटिंग मटेरियल का, तो थिकनेस रखा जाएगा वो कितना होगा, fourteen M M to fifteen M M, twenty five M M to forty M M, या फिर हम कहेंगे zero point one M M to zero point five M M का जो थिकनेस है वो हम यहाँ पे रखेंगे, या फिर आप बोलें कि four M M to five M M का जो थिकनेस है वो आप यहाँ पे रखते हैं। बिल्कुल बहुत अच्छा कहा आपने, यहाँ पे zero point one M M to zero point five M M का जो थिकनेस है वो यहाँ पे रखा जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, अगले क्वेश्चन की तरफ। चलो फटाफट से पढ़ो और जल्दी से आंसर दो, क्या कहोगे। चलिए तो दिया कह रहे हैं यहाँ पे, सी कह रहे हैं, ड्रीम्स भी सी कह रहे हैं, डी ए डी सी। चलो भाई क्वेश्चन है आपका कि what is the primary purpose of safe light in the dark room. Dark room के अंदर जो सेफ लाइट लगाई जा रही है उसका प्राइमरी पर्पस क्या है?
To provide additional illumination, extra रोशनी के लिए हम इसको लगाते हैं। Room visible to patient, patients को रूम uh, जो है विजिबल हो, पेशेंट्स का कोई काम ही नहीं है, पेशेंट से क्या लेना देना हमारा। या फिर हम कहेंगे to allow personnel to see the equipment, ठीक है, कि हम इक्विपमेंट्स को आराम से देख सकें इसलिए हमने सेफ लाइट लगाई है। या फिर हम कहेंगे to avoid fogging x-ray film during the handling, कि जब हमारी फिल्मों को हम हैंडल कर रहे हैं, उनके साथ में काम कर रहे हैं, तो उनके पास में उनके ऊपर फॉग का फॉर्मेशन ना हो, ठीक है, उनको फॉग किसी भी तरीके से अफेक्ट ना करे, इसलिए हमने क्या करा है वहां पे सेफ लाइट लगाई है। बिल्कुल, चलिए आगे next question, which of the following is not an essential feature of an ideal dark room design? ठीक है, आइडियल डार्क रूम डिजाइन की बात हो रही है और पूछा है कि इनमें से कौन सा एक असेंशियल फीचर नहीं है। फर्स्ट है मेरे पास कि लाइट टाइट कंस्ट्रक्शन, कि लाइट टाइट जो कंस्ट्रक्शन है वो आपको करना है कि किसी भी तरीके की जो एंट्री है आपके डार्क रूम के अंदर लाइट की वो नहीं होनी चाहिए। दूसरा है कि ample natural light, natural light आराम से आए, फैल फैल के कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद में है कि वेंटिलेशन जो है वो प्रॉपर वेंटिलेशन होना चाहिए, कि ऐसा नहीं हो कि बिल्कुल घुटन बुरा जो माहौल है वो वहाँ पे बना दिया और हम जाते ही हमारी जो सांस है वो अटक जाए वहीं पे और वहीं पे हमारा हैप्पी बर्थडे हो जाए। या फिर हमारे पास में है फोर्थ ऑप्शन कि रेडिएशन शील्डिंग, कि हमारा जो डार्क रूम है उसमें हमने क्या करनी है, चारों तरफ से रेडिएशन की शील्डिंग करनी है। यदि हमने कोई विंडो वहाँ पे रखा है, पास बॉक्स हमने वहाँ पे लगाया है, तो ये जो सारी चीज़ें हैं ये हमको क्या करनी पड़ेगी, वहाँ पे देखनी पड़ेगी। बताइए जल्दी आंसर दो। बिल्कुल नेचुरल जो लाइट है वो हमें वहाँ पे नहीं चाहिए। यदि नेचुरल लाइट आएगी तो वही बात हो गई ना, यहाँ पे लाइट टाइट कंस्ट्रक्शन क्यों कर रहे हो फिर जब आपको नेचुरल लाइट चाहिए ही तो, ठीक है। नेचुरल लाइट आएगी तो जाहिर सी बात है कि आपका जो फिल्म्स वहाँ पे रखी हुई एक्सपोज होंगी और वो क्या होंगी, खराब होगी, फॉग का फॉर्मेशन होगा, ठीक है। एम्पल, एम्पल का मतलब होता है एडिक्वेट यानी कि पर्याप्त, ठीक है। एम्पल का मतलब क्या होता है, पर्याप्त, कि पर्याप्त नेचुरल लाइट जो है वो आपको वहां पे चाहिए, तो हमें ऐसा कुछ भी नहीं चाहिए। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, फटाफट से चलिएगा कि what is the primary difference between the orthochromatic and panchromatic x-ray film, ठीक है। ऑर्थोक्रोमेटिक और पैनक्रोमेटिक फिल्म्स के बारे में आपसे पूछा जा रहा है और कहा रहा है कि इनके बीच में जो एक बेसिक जो डिफरेंस है वो आप मुझे बता दीजिए क्या होगा। फर्स्ट है हमारे पास में कि sensitivity to difference colour of light, ठीक है, कि ये जो दोनों लाइट्स हैं, ये जो फिल्म्स हैं ये अलग अलग लाइट के लिए अलग अलग कलर के लिए क्या है, सेंसिटिव है। दूसरा है हमारे पास में कि इनके जो बेस है, इनकी फिल्म्स का जो बेस है वो क्या रहता है, अलग अलग थिकनेस का रहता है। या फिर हम कहें कि आपकी जो शीट आती है, ठीक है, जैसे कि हमारी बेसिकली आठ दस की आ रही है, दस बारह की है, चौदह सत्रह की है, चौदह चौदह की है, तो इस तरीके की हमारी शीट आ रही है, ठीक है, तो कि इनमें शीट के अंदर जो है वो फर्क रहता है। या फिर हम कहें कि जो इमल्सन की क्वालिटी है वो एक के अंदर अच्छी आती है तो एक के अंदर बेकार आती है, ठीक है। बताइए, पैनक्रोमेटिक और ऑर्थोक्रोमेटिक एक्सरे फिल्म्स की यहाँ पे बात हो रही है, तो बता दो जल्दी से आंसर, बहुत ही ईजी सा क्वेश्चन है, बच्चों जैसा फटाफट आंसर दो। बिल्कुल, यहाँ पे जो हमारा बेसिक डिफरेंस होता है वो किसका होता है, यहाँ पे सेंसिटिविटी का, कि कोई लाइट जो है वो कौन से कलर के लिए सेंसिटिव है और कोई जो हमारी फिल्म है सॉरी वो कौन से कलर के लिए क्या होती है, सेंसिटिव होती है, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे ऑर्थो की बात करूं, यदि हम यहाँ पे ऑर्थोक्रोमेटिक फिल्म्स की बात करें तो ये सेंसिटिव होती है किसके लिए, आपके ग्रीन कलर के लिए। और यदि हम यहाँ पे पैनक्रोमेटिक फिल्म की बात करें तो ये सेंसिटिव है किसके लिए, हमारे ब्लू कलर के लिए, ठीक है। तो ये भी आप ध्यान रखना। चलिए चलें आगे, चलो जी नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे बहुत ही बच्चों जैसा पूछा है, X-ray film are insensitive to which light. आपसे पूछा है कि आपकी जो एक्सरे फिल्म है वो इनमें से कौन सी लाइट के लिए इनसेंसिटिव है, ठीक है। फर्स्ट है मेरे पास में कि येलो एंड रेड के लिए इनसेंसिटिव होगी, रेड के लिए होगी, व्हाइट के लिए होगी, या फिर हम कहें कि जो ब्लू और जो ग्रीन है उसके लिए क्या होती है, ये इनसेंसिटिव होती है। फटाफट से आंसर दो। शुभस्मिता ए कह रहे हैं, शशांक बी की तरफ है, प्रियदर्शनी डी की तरफ है। प्रियदर्शनी एक बार वापस से क्वेश्चन को पढ़ना। निर्भय यहाँ पे डी कह रहे हैं, आकिब ए की तरफ है, नेशनल बी की तरफ है, मैक्स डी की तरफ है। प्रियदर्शनी एक बार वापस से क्वेश्चन को पढ़ो। रामेंद्र रेड कह रहे हैं और इसके अलावा ब्लू, ग्रीन, डब्ल्यू सी रोंजन, अच्छा डब्ल्यू सी रोंजन साहब भी हमारे साथ में, प्रणाम आपको। प्रिया सिंह डी की तरफ हैं, Shubhsmita A, Pankaj B, Priyanka D, Madhu भी डी की तरफ, शुभस्मिता चलो बहुत अच्छा, D, Jannat D, Anil B, Nikki B. कहाँ थे आप, कहाँ चले गए हमें छोड़ के, हैं डब्ल्यू सी रंजन साहब? बिल्कुल ठीक है, आया समझ। ये कह रहा है इनसेंसिटिव, है ना, सेंसिटिव नहीं कह रहा। यदि ये सेंसिटिव कह रहा होता तो आप आराम से कह देते कि भाई ब्लू और जो ग्रीन लाइट है उसके लिए अलग अलग तरीके से ये क्या है, सेंसिटिव होगी। लेकिन ये बात कर रहा है इनसेंसिटिव की, तो इनसेंसिटिव का मतलब है कि आपका जो रेड और जो हमारी जो येलो है, यानी कि जिनकी वेवलेंथ क्या होती है, कम होती है, तो उनके लिए क्या है, ये इनसेंसिटिव होंगे, ठीक है। अब यहाँ पे रेड और येलो भी जो आंसर है वो हमारा सही है। और यदि हम स्पेसिफिक रेड की बात करें, क्योंकि रेड की जो है वो एडिक्वेट है वेवलेंथ, जैसे कि हम मैक्सिमम केसेस में यदि बात करें तो हम रेड ही यूज कर रहे होते हैं, येलो का यूज हम बहुत कम कर रहे होते हैं। तो अब ये चीज जो है वो डिपेंड करती है एग्जामिनर के ऊपर कि वो ए को सही मानता है या फिर बी को सही मानता है, ठीक है। ऑप्शन दोनों ही सही है, येलो एंड रेड भी सही होगा और जो रेड यदि कोई देता है तो वो भी आंसर क्या होगा, सही। अब ये चीज एग्जामिनर बोर्ड पे डिपेंड करेगी कि उसने क्या सोच के पेपर बनाया है, वो क्या कहना चाह रहा है, वो ए को सही मानेगा या फिर बी को सही मानेगा, ठीक है। चलिए चलें आगे, चलो जी नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा कि what is the purpose of the bonding layer in x-ray film, ठीक है, कि एक्सरे फिल्म के अंदर जो आप एक बॉन्ड लेयर बनाते हो, जो एक बॉन्ड लेयर का आपने यूज किया है वो किसके लिए किया है। फर्स्ट है मेरे पास में कि to provide structural support, structural support यहाँ पे मिल जाए, या फिर हम कहें कि to enhance image contrast, image contrast को इनहेंस करने के लिए, to black to block x-ray radiation, या फिर हम कहें कि टू एब्जॉर्ब लाइट, ठीक है। बताइए फटाफट क्या आंसर आप यहाँ पे कहने वाले हो। फोन ले गए भैया, वो पॉकेट में डाल दिया था हमने, जा रहे थे ना उस टाइम पे कि लो जी ले जाओ। बताइए फटाफट से आंसर दो, क्या आंसर आप यहाँ पे करेंगे, देरी आपको करनी नहीं है बिल्कुल भी। बताइए, Structural support, image contrast, radiation को ब्लॉक करने के लिए, या टू एब्जॉर्ब लाइट। बिल्कुल एज ए सपोर्टिंग सिस्टम के जैसे हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे हमारी बॉन्डिंग लेयर का यूज कर रहे हैं, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, फिक्सर सॉल्यूशन की पीएच आपसे पूछी है, बताइए क्या होगी, three to four, four to four point five, four point five to five या फिर six point six to seven. Eight G चल रहा है वहां, तो जानना है क्या आपको भी मैक्सेलन है, एट जी सर्विस है वहां पे, जानना है क्या आपको, बताइए। बिल्कुल ठीक है, फिक्सर का पीएच आपसे पूछा है फोर टू फोर पॉइंट फाइव। चलो आगे चलो, नेक्स्ट है मेरे पास में next question, what is the purpose of an x-ray cassette in radiography. Radiography के अंदर कैसेट का जो पर्पस है वो क्या होता है। फर्स्ट है हमारे पास जनरेट एक्सरे, अगर ये एक्सरे को जनरेट कर देगी तो ट्यूब क्या करेगी, उसको फिर हम बेचे आए कहीं पे, उसके बाद है हमारे पास कि to store x-ray image, x-ray image को स्टोर करने का काम है इसका, या फिर हम कहें कि एक्सरे ट्यूब को प्रोटेक्शन दे रही है ये, या फिर हम कह सकते हैं कि टू कंट्रोल रेडिएशन डोज, कि रेडिएशन डोज को कंट्रोल कर रही है कि कितना रेडिएशन लगना चाहिए और कितना रेडिएशन नहीं लगना चाहिए। फटाफट से आंसर दो, क्या आंसर आप यहाँ पे करने वाले हो। बिल्कुल, यदि हम यहाँ पे रेडियोग्राफी में पर्पस की बात करें, कैसेट के पर्पस की यदि हम बात करें, तो हमारा मेन उद्देश्य जो होता है वो क्या होता है, टू स्टोर एक्सरे इमेज, ठीक है। अब हालांकि वो बात अलग है कि उसके अंदर हमने फिल्म यूज हम कर रहे हैं, या फिर हम ये कहें कि एज ए डिटेक्टर आप उसको ले रहे हो, या फिर हमने वहाँ पे आईपी यूज की है, ठीक है, तो वो वाली चीज़ अलग हो गई। लेकिन यदि हम मोटा मोटी बात करें तो बेसिक सा जो हमारा कॉन्सेप्ट होगा वो किसके ऊपर होगा, आपका कैसेट पे होगा, ठीक है। किस पे होगा, कैसेट पे होगा। तो कैसेट का जो मेन काम होता है वो क्या होता है, आपकी इमेज को स्टोर करना, ठीक है, और उसको क्या करना, जैसे कि हम कैप्चर करके लाएंगे जब इमेज को, तो कैप्चरिंग का जो काम है वो भी किसका है, वो काम भी हमारी कैसेट का ही होता है, ठीक है। फिल्म को होल्ड करके रखना या फिर हमारी आईपी को होल्ड करना, तो ये जो सारा काम है ये किसका है, आपकी कैसेट का है। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं कि how should intensifying screen be mounted in x-ray cassette to ensure proper screen film contact. ठीक है, आपसे पूछा जा रहा है कि इंटेंसिफाइंग स्क्रीन को आप कैसेट के ऊपर किस तरीके से लगाएं कि आपकी स्क्रीन और साथ ही साथ आपकी फिल्म का जो कांटेक्ट है वो प्रॉपर हो सके। फर्स्ट है मेरे पास में कि मैं कह दूं कि screen should be loosely attached, कि स्क्रीन को आपको क्या करना है, कैसेट से बहुत ही लूजली क्या करना है, अटैच करना है। उसके बाद हम कहें कि शुड बी टाइटली कंप्रेस, कि आप क्या कीजिए, आपकी स्क्रीन को आपकी कैसेट से टाइटली क्या कर दीजिए, आप इसको कंप्रेस कर दीजिए, या फिर आप इनके बीच में जो कंप्रेसिव मटेरियल्स हैं, कंप्रेसिव मटेरियल का हम क्या कर सकते हैं यहाँ पे यूज कर सकते हैं। या फिर हम कहें कि नहीं, should not touch the film, कि फिल्म को टच ही नहीं करनी चाहिए वो। या फिर हम कहें कि should be mounted outside the cassette, ठीक है, कि कैसेट के आउटसाइड आप क्या कर दीजिए, आपका जो इंटेंसिफाइंग स्क्रीन की जो कोटिंग आप कर रहे हैं वो आप यहाँ पे कर सकते हैं। बताइए फटाफट से आंसर दो, क्या आंसर करोगे? बिल्कुल बहुत अच्छा, बहुत अच्छा आंसर आ रहा है सभी का, यहाँ पे बी आंसर कर रहे हैं। बिल्कुल इंटेंसिफाइंग स्क्रीन और हमारी फिल्म का एक प्रॉपर कांटेक्ट बनाने के लिए हम क्या करते हैं, एक तो इसको टाइटली हम प्लेस करते हैं और साथ ही साथ में हमारी कैसेट का जो इनर एंड है और हमारी इंटेंसिफाइंग स्क्रीन, ठीक है, इनके बीच में हम कंप्रेसिव मटेरियल्स का भी क्या करते हैं, यूज करते हैं, ताकि वो अपनी प्रॉपर पोजिशन के अंदर बनी रहे। यदि ये दोनों प्रॉपर पोजीशन के अंदर नहीं होगा तो इंटेंसिफाइंग स्क्रीन से जो इन्फॉर्मेशन है वो हमारी कैसेट तक नहीं पहुंचेगी, और यदि कैसेट, कैसेट क्या हमारी फिल्म तक इंफॉर्मेशन नहीं पहुंचेगी, और यदि वहां पे इंफॉर्मेशन नहीं पहुंची तो इस कंडीशन में आपकी इमेज का फॉर्मेशन नहीं होगा। ठीक है, तो इन दोनों का प्रॉपर कॉन्टेक्ट होना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। चलें आगे।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट है हमारे पास में कि what is the critical aspect of cassette care to prevent film artefact. ठीक है, आपसे पूछा है यहाँ पे कि फिल्म आर्टिफैक्ट को आपको प्रिवेंट करना है तो आप कौन सी जो केयर है कैसेट को देंगे, कौन सी जो एक महत्वपूर्ण केयर है वो आपको कैसेट को देनी पड़ेगी। फर्स्ट है मेरे पास कि मैं कहूँ कि regularly exposing the cassette to light. आप क्या कीजिए कि आपकी कैसेट को डेली डेली लाइट से क्या करते रहिए, आप एक्सपोज करते रहिए। ठीक है, उसके बाद में हम कहें कि storing the cassette in the humid environment. ठीक है, कि ह्यूमिड जो एनवायरनमेंट है जहाँ पे उमस हो रही हो वहां पे आप आपकी कैसेट को रख के आ जाओ। या फिर हम कहें कि ensuring the cassette is clean and free of debris, कि यदि कैसेट के ऊपर कोई गंदगी आ गई है, किसी भी तरीके की डस्ट लग गई है, हेयर पार्टिकल है, ठीक है, कोई फ्लूइड आ गया है, क्योंकि जब हम एक्सपोज कर रहे हैं कोई एक्सीडेंटल केस आया, एक्सीडेंटल केस आया, आपने एक्सपोज किया तो हो सकता है कैसेट के ऊपर ब्लड वगैरह लग जाए। ठीक है, तो वो जो सारी चीज़ें हैं वो आपको क्या करनी है, साफ करनी है। या फिर हम कहें कि using the cassette for multiple patient without cleaning. ठीक है, कि आप मल्टीपल पेशेंट्स पे विदाउट क्लीनिंग के आप क्या करेंगे, आपकी कैसेट को यूज करेंगे तो आपकी जो फिल्म है, आपका जो कैसेट है, आपका जो इमेज है, उसके ऊपर आर्टिफैक्ट आपको कम नजर आएंगे, कम दिखाई देंगे। बताइए फटाफट आंसर दो, क्या कहोगे? धूल साफ करना चाहिए, हैं? सी आंसर आ रहा है और मनीषा बी कह रहे हैं। सब जगह ही वायरस आ रहे हैं, अरिजीत हैं, बिल्कुल। तो कैसेट क्लीनिंग जो है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। यदि कैसेट की क्लीनिंग नहीं की जाएगी तो हो सकता है कि जो आर्टिफैक्ट्स हैं वो हमारे पास में प्रोड्यूस हो। ठीक है, तो टाइम टू टाइम जो है आप उसे क्लीन करते रहिए, यानी कि फ्री ऑफ डेब्रिज, कोई भी जो अशुद्धि है वो वहाँ पे प्रेजेंट नहीं होनी चाहिए। ठीक है, चलो चलें आगे। Next question, which type of phosphor are commonly used in intensifying screen for radiography? ठीक है, आपसे पूछा है इंटेंसिफाइंग स्क्रीन के अंदर जो फॉस्फोर क्रिस्टल्स आप यूज कर रहे हो वो किस तरीके के यूज होते हैं। फर्स्ट कहें कि हमारे पास में जो ऑर्गेनिक क्रिस्टल्स है या ऑर्गेनिक फॉस्फोर है हम उसका यूज कर रहे हैं, इनऑर्गेनिक क्रिस्टल्स हम यूज करते हैं, रेडियो एक्टिव फॉस्फोर आप यूज करते हो, या फिर हम कहें कि जो बायोलुमिनिसेंट फॉस्फोर्स हैं उनका हम क्या करते हैं यहाँ पे यूज कर रहे हैं। ठीक है, बताइए फटाफट क्या कहेंगे आप।
जल्दी जल्दी आंसर दे दीजिए। इंटेंसिफाइंग स्क्रीन में आप जो फॉस्फर यूज कर रहे थे वो फॉस्फर में कौन से क्रिस्टल्स या कौन से टाइप का जो फॉस्फर है वो यूज किया जाएगा। रेडियो एक्टिव तो हम बिल्कुल यूज नहीं करेंगे, हमें वहाँ पे कोई रेडिएशन को जनरेट थोड़ी करना है, रेडिएशन तो आ ही रहा है ना हमारी ट्यूब से। रेडियो एक्टिव फॉस्फर यदि आप यूज करोगे तो वो तो रेडिएशन एमिट होता रहेगा, इन्फॉर्मेशन कहाँ मिलेगी, है ना। फिर तो आप जैसे कैसेट को ऐसे लेके डोलते रहते हो, फिर थोड़ी डोल पाओगे, नहीं डोल पाओगे, है ना। तो रेडियो एक्टिव फॉस्फर हम यूज नहीं करते हैं। लिखा हुआ है नोट्स के अंदर, साफ साफ लिखा हुआ है कि कौन से क्रिस्टल्स जो हैं वो आप यूज करते हैं। बायोलुमिनेसेंट भी हम यूज नहीं करेंगे बिल्कुल, ठीक है, बायोलुमिनेसेंट भी यूज नहीं होते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है, सेकंड लाइन में लिखा हुआ है कि फॉस्फोर के जो फॉस्फोर लेयर है तो वहां पे जो हम इनऑर्गेनिक क्रिस्टल्स हैं, ठीक है, इनऑर्गेनिक क्रिस्टल्स का क्या करते हैं हम यहाँ पे यूज करते हैं, बायोलुमिनेसेंट नहीं करते। सेकंड लाइन में लिखा हुआ है, पढ़ना आराम से। चलो चले आगे, चलिए भाई नेक्स्ट है, what is the purpose of controlling the speed of intensifying screen in radiography. Radiography के अंदर इंटेंसिफाइंग स्क्रीन में, या फिर हम कहें कि स्पीड जब हम बात करते हैं, आपको पता ही है तीन तरीके की स्पीड है आपकी, स्लो, मीडियम और एक है हमारे पास में फास्ट, ठीक है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे इंटेंसिफाइंग स्क्रीन का जो स्पीड है उसको आप कंट्रोल कर रहे हैं, तो उसका जो प्राथमिक उद्देश्य है वो क्या होगा, कि आपको पेशेंट का डोज बढ़ाना है, या फिर हम कहें कि इमेज कॉन्ट्रास्ट को रिड्यूस करना चाहते हैं हम, या फिर आप बोलें कि to improve image quality, image quality को इम्प्रूव करना है, या फिर हम कहें कि हमें रेडिएशन एक्सपोजर को क्या करना है, यहाँ पे डिक्रीज करना है। बताइए क्या कहेंगे, क्या आंसर होगा भाई। स्पीड का मतलब क्या है, स्पीड से ही आप समझ लो, क्वेश्चन की तरफ घूमो मत, ठीक है, क्वेश्चन के जैसे आपको घूमना नहीं है। आप तो मुझे ये बता दो, देखो भाई वो क्रैश कोर्स है तो क्रैश कोर्स को क्रैश कोर्स के हिसाब से ही करवाएंगे ना, ठीक है। क्रैश कोर्स में आप सब लोगों को पता ही है कि क्रैश कोर्स की यदि हम बात करें तो उसमें सुपरफिशियल चीजें होती हैं हमारी, वो सब जगह वही होता है। चलो बिल्कुल, स्पीड की यदि हम बात कर रहे हैं तो स्पीड या जो आप यूज कर रहे हो, स्लो यूज कर रहे हो, फास्ट यूज कर रहे हो, तो वो हम किसके लिए यूज कर रहे हैं, वो क्वालिटी के लिए तो यूज कर रहे हैं ना, ठीक है। अब उसके बाद में पेशेंट का डोज कैसा आएगा, कॉन्ट्रास्ट कैसा आएगा, तो वो तो वो सारी चीजें खुद से डिसाइड करेगी, हम डिसाइड नहीं करेंगे।
कर लेने दो भाई, कर लेने दो। चलिए, तो आपका पेपर कुशल मंगल कंप्लीट हुआ, पेपर अपन ने सॉल्व कर लिया और काफ़ी ठीक था पेपर, ज़्यादा टफ भी नहीं था। कुछ क्वेश्चन थे जो टफ थे, टफ तो क्या थे बट वो ठीक है, थोड़ा सा आउट ऑफ सिलेबस तो रहता भी है पेपर, ठीक है, पूरा सिलेबस से आ जाएगा तो फिर तो बंटा भारी हो जाएगा। चलिए, हाँ बिल्कुल, चलिए तो मिलेंगे आप लोगों से। और यदि आपको किसी भी तरीके की कोई भी प्रॉब्लम आ रही है, तैयारी की प्रॉब्लम आ रही है, तो उसमें आप रेडियोग्राफर जो फुल कोर्स है उसको आप ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि इसको ज्वाइन करने के बाद में आपको किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। पहले तो चलो टेस्ट सीरीज़ वाला इशू आ रहा था, तो अब आपको जो ये टेस्ट सीरीज़ वाला इशू है ये भी आपको नहीं आएगा, क्योंकि इसके अंदर जो टेस्ट सीरीज़ है, टेस्ट सीरीज़ को भी अब क्या कर दिया है, ऐड कर दिया गया है, ठीक है। तो अब आपकी जो प्रैक्टिस है वो प्रैक्टिस भी आपकी यहीं से हो जाएगी। तो फुल कोर्स के अंदर आपको कंप्लीट तो सिलेबस मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है, कंप्लीट आपका सिलेबस मिलेगा। इसके अलावा जो नॉन टेक्निकल सब्जेक्ट्स हैं हमारे, जैसे कि मैथ हो गया, ठीक है, रीजनिंग हो गई आपकी, इसके अलावा जैसे जीके हो गया, जीके भी आपको यहाँ पे मिलेगा, और साथ में नोट्स मिलेंगे। नोट्स भी दो दो तरीके से हैं, एक वर्ड में नोट्स हैं, ठीक है, पैनल नोट्स हैं। तो ये जो सारी चीज़ें हैं ये आपको यहाँ पे मिलेगी। और अब टॉपिक वाइज एमसीक्यूज, ठीक है, सॉल्व करवाए हुए जो टॉपिक वाइज एमसीक्यूज हैं, ताकि प्रैक्टिस हो जाए आपकी, आपको चीज़ों के बारे में पता रहे कि किस तरीके के क्वेश्चन आ रहे हैं, किस तरीके के नहीं आ रहे हैं। इसके अलावा टेस्ट सीरीज, तो टेस्ट सीरीज का काफ़ी बड़ा जो बेनिफिट है वो आपको यहाँ पे मिलेगा, आपकी प्रैक्टिस में आपको बेनिफिट मिलेगा, क्वेश्चंस को समझने में, लेवल्स को समझने में, ऑप्शंस को समझने में काफ़ी जो हेल्प है आपकी हो जाएगी। इस कोर्स के बाद में आपको कहीं से कुछ भी पढ़ने की या इधर उधर डोलने की या और कुछ भी आपको सोचने की रिक्वायरमेंट नहीं है, ठीक है। इसको आप अच्छे से पढ़िए, अच्छे से कवर कीजिए, आपका सिलेक्शन डेफिनेटली होगा। मेहनत आपको करनी पड़ेगी लेकिन, है ना, मेहनत मैं नहीं करूँगी। चलिए तो मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए क्लास को शेयर करते रहना, क्लास को लाइक करते रहना, और जो भी स्टूडेंट्स हमारे साथ में यहाँ पे न्यू कनेक्ट हुए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलना है, ठीक है। नए क्लास में नए सेशन पे इसी टाइम डेली पाँच बजे जो है अपनी क्लास होती है यहाँ पे रेडियोग्राफर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए, तो बिल्कुल इसरो का सॉल्व कराएंगे, बिल्कुल टेंशन मत लीजिए आप। चलिए, आप तो क्लास को शेयर किया करो, भर भर के कमेंट करके कमेंट में बताया करो क्लास के बारे में, क्वेश्चंस के बारे में, किस तरीके का पैटर्न है, वो सारी चीज़ें। चलिए तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।